Bigg Boss सीजन 14 अब धीरे धीरे बनता जा रहा है दंगल, यानी कि यूं कह लो कि टीआरपी के लिए इतना ज्यादा भटकना कि एजाज एंड विकास की लड़ाई ही करवा देना। इनका मैटर सारा ये था कि एजाज की जो गर्लफ्रेंड थी वो विकास की भी गर्लफ्रेंड थी और इस मुद्दे के ऊपर एक बड़ी जंग छिड़ती हुई नजर आई। जब आपको पता है अगर ऐसे मामले में लड़ाई हो जाए तो डेफिनेटली भाई पानी जो है वो हद से ज्यादा आगे बढ़ जाता है। तो इस वजह से जो विकास की गर्लफ्रेंड वो एजाज की गर्लफ्रेंड और उस लड़की ने इन दोनों को ही धोखा दिया, तो इस वजह से Vikas & Eijaz दोनों लड़ते हुए आपस में नजर आए। जो एजाज ने विकास गुप्ता के ऊपर भड़क कर एक चेयर रखी हुई थी, चेयर के ऊपर जैसे ही उन्होंने किक करी वो विकास के लगते हुए सीधे सीधे वो चेयर आगे जा पड़ी। यानी कि यूं कह लो जो वो चेयर्स हैं वो कांच की चेयर्स हैं, तो उसका पूरा कांच ब्रेक हो गया है। तो ये सीन हमें स्पेशली टेलीकास्ट किया जाएगा और ये एक बहुत बड़ा मुद्दा क्रिएट होता हुआ नजर आएगा, बड़ा मोमेंट, यानी कि जिसके ऊपर डिस्कशन भी होगा वीकेंड के वार पर सलमान खान जब क्लास स्पेशली लगाते हुए नजर आएंगे। बहरहाल अपडेट्स का वेट करना होगा कि क्या वीकेंड्स की अपडेट आती हैं, मगर इस टाइम Vikas & Eijaz के बीच में एक बड़ी जंग छिड़ चुकी है और बिग बॉस का घर अब बन चुका है दंगल। हद से ज्यादा टीआरपी के लिए गुजरने के लिए तैयार हैं मेकर्स। अब कुछ भी हो जाए भाई, टीआरपी चाहिए हमारे को, दंगल बनाना ही पड़ेगा। बहरहाल कितना एक्साइटेड आप ये वाला शो देखने के लिए एपिसोड, नीचे प्यारा सा कमेंट करके जल्दी से बताएं। लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अपडेट से लगातार आपसे शेयर की जा रही हैं।